हाई फ्रेंड्स गुड आप्टूनून कैसे हो आप लोग उमीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे तो फ्रेंड्स विल्कम बेक टू चैनल जरनी आप माई लाइफ है यूटूबर कैसे हो आप सब बताना जुरूर और यह देखे फ्रेंड्स यहाँ पर मेरा लाइफ फियूक तैम कालिजट थोड़ा सा काम था मुझë बुक चैन्जर करने थी ना और यहां पर मैं बना रही थी आलू टमाटर और गोभी की सबजी तो इदर मसाला पका लिया था मैंने मसाला पक रहा है और इसमें प्याज लेसन मैंने पहले से ही इसमें पेस लिया था मसाले के साथ वैसे सूखा मसाला तो सब्जे में डालते ही अक्सर लेकिन अगर मसाला पेस के सब्जे बनाओना ताजा ताजा वो भी सिलवटे में तो बहुत ही सौधिस्ट सब्जे बनती है और यहां पर मैंने टमाटर भी डाल दिया है टमाटर पक जाएगा उसके बाद में इसमें डालेंगे मटर तो अभी टमाटर को पका लेते हैं पहले और इसमें मैं अभी नमक एड़ करूंगी आप लोग देख सकते हो ना कि कितने अच्छे से मसाला भी पक रहा है और टमाटर भी पक जाएगा तो यहां पर डाल दी है मैंने नमक टेस्ट के एकोडिंगी डालना है कम जादा आप डाल सकते हो जैसा भी आपको पसंद हो नमक खाने में तो आप ऐसे डाल सकते हो तो नमक मिलाने के बाद इसको थोड़ा पकाएगे टमाटर जब पक जाएगा तो एक अच्छी सी ग्रैवी बन जाएगी ना तो इसमें हम अभी डाल देंगे मट़र peux कर दो सकते हो कि एकड़सर ना है मेडियम में है गयस का फ्लेम में अचैसाप लोग देख रहे हुँना की गोवी कि इतनी अच्छी है गोवी की सबजी वास्तो में बहुत अच्छी लगती है इस टाम प army चल रहा है तो मुध मटर आलू बस यही सब्जी अक्सर बनती रहती है तो अच्छी भी लगती है खाने में गुभी की सब्ची और यहां पे मैंने पानी डाल दिया हुआ था तो सब्ची भी पक रही है पकी गई है थोड़ा सा और बाकी रहे गया है कितने अच्छे से पक कर के रेडी हो गई है ना सब्ची तो आप लोग को वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स जरूर बताना और वीडियो अच्छा लगी तो वीडियो को लाइक किया करो सेयर किया करो और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और आप सभी लोगों का सपोर्ट और प्यार रहे गा ना तो उमीद है कि आगे कुछ कर सकते हैं तो बाई फ्रेंड्स टेक यूर केर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखो